ज्यान दो हां सबको मैं आपके लिए काम लेकर आया हूं ज्यान दो मैं आपके लिए काम लेकर आया हूं क्या काम है आपको बताए रूरल इंडिया में रूरल ये बॉक्स पढ़ लो बॉक्स वन रूरल प्राइमरी एजुकेशन रूरल गावों में प्राइमरी याने शिक्षा एकदम थर्ड फोर्थ एजूकेशन ये चार्ट क्या बता रहा है ये कहानी पढ़ ले ना घर पे जाके डाउनलोड भी कर लो ये ऐसा चार्ट है जिससे अपने को शरम भी आनी चाहिए और अपने को डर भी लगना चाहिए और अपने सबने कुछ तो भी करना भी चाहिए ये बात ख्यान दो पचास प्रतिशत ऐसे बच्चे बच्चियां है अपने देश में तीसरी से आठवी कक्षा में जिनको इंग्लिश और मैच्स बेसिक भी नहीं आता आप समझो इस बात को पचास प्रतिशत रूरल रूरल इंडिया आखो लेंगे कुछ भी बात कर रहे है देखो यहां पे लिखा हुगा है सब अब यहां प्रतिशत रूरल इंडिया आखो लेंगे कुछ भी नहीं है अब यहां प्रतिशत रूरल इंडिया थे बात कर रहे हैं तो अब तक आप में से आधे से जादा लोग सुमाई भी सोगया रहे थे चोड़ो कि अब यह मैं चाहता हूं कि सब को समझें पर आट असेम टाइम हम सबने यह भी कोशिश करने चाहिए कि basic English बी तो पढ़ते आने चाहिए आप एक साल में एक बंदे को या एक लड़की को सिखा फुगड में पैसा मतलों आपको जो भी मिलता है चल बैट बोलना में तरी को सिखाता हूं उसके लिए पहले आपको कॉलेज अटेंड करना पड़े आप लोगी तो नहीं करते हैं करना मस्ती करना पर देखो एक सो तीस करोड का अपना देश प्राइमरी एजूकेशन में कितने बच्चे होंगे पांच वी से आठ वी अक्षा में और यह अपने देश के बजेट के पहले प्रेजेंट होने वाले एक अनॉमिक सर्वे में यह लिखा जा रहा है सतर साल के अगे क्या बोल रहा है तो इसमें से सबस्क्राइब करना चाहिए भल लोग यूट्यूब्लियूने हम लोग यूट्यूब पर क्यों लेक्टेस डाल रहे हैं एक तो बात यह है कि हम फुद इन्वेस्टमेंट करते हैं स्टॉप मार्केट में वगरे वगरे तो बगवान की दया से इत्ता तो मिल जाता है कि भूका नहीं सोना पड़ता पर एक और बात है कि हम बाकी के जगह पर हमारी यह चीज़ खरिए